हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari Job 24 में। तो फ्रेंड्स, आज की स्टडी में बात करने वाले हैं, यदि आप स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म के लिए अप्लाई करते हैं तो उसमें अप्लाई करने से पहले आपको अपनी प्रोफाइल बनानी होती है। तो आपको अपनी प्रोफाइल स्कॉलरशिप फॉर्म के लिए कैसे बनाना है, इसका मैं आपको step by step complete process मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको स्कॉलरशिप 2023-24 के लिए कैसे अप्लाई करना है, इसका step by step complete process भी आपको नई तरीके से बताने वाला हूँ। तो नया पुराना जो प्रोसेस है, पुराना प्रोसेस वाला वीडियो तो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नया कैसे प्रोसेस रहेगा उसका आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो आपको अपनी प्रोफाइल बनाने के लिए सबसे पहले S S O dot Rajasthan dot G O V की की, की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है या फिर गूगल में सर्च भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आने के बाद लॉगिन वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे और अपनी एस एस I D यहाँ पर डालेंगे, पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे, कैप्चर कोड को यहाँ पर इंटर करेंगे। इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यदि आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप का ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर अदर्स ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्विक सर्च में आपको यहाँ पर लिखना है एस एस सी एच। जैसे ये पर लिखेंगे तो आपको यहाँ पर पहले ही देखने को मिलेगा स्कॉलरशिप एस जे ई, आपको इसमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप का जो पोर्टल है यहाँ से इस तरह से ओपन हो जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ओपन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अपनी प्रोफाइल बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद व्यू एंड अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी जो भी लेटेस्ट है नई स्कॉलरशिप का फॉर्म आपने अप्लाई किया है उसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, जिसकी 2019-20 की है तो यहाँ पर एडिट पेंसिल का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, इसमें ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका आधार नंबर यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद वैलिडेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। बायोमेट्रिक को अपने जो लैपटॉप है उसमें अटैच करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कैप्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। बायोमेट्रिक को यहाँ पर कैप्चर करेंगे। अपना जो आपका जो फिंगर है आपको बायोमेट्रिक में कैप्चर कर लेना है। कैप्चर करने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद वेरीफाई करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी प्रोफाइल की जनरल डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। इसको यहाँ पर यदि आप जन आधार में कोई भी अपडेट अपनी डिटेल्स अपडेट की हैं तो अपडेट जन आधार कार्ड डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिटेल्स देखने को मिल जाती हैं कि आपकी जन आधार कार्ड की डिटेल्स यहाँ पर मैच कर ली गई हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी डाटा अपडेट नहीं हुआ है, यानी कि आपने कोई भी नया अपडेट नहीं किया गया है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से सबसे सबसे पहले तो अपडेट जन आधार डिटेल्स पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे।
और इसके बाद अपने पेरेंट्स का जो पैन कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। और अपने बैंक का जो M I C R code है वो आपको यहाँ पर डालना है। यदि M I C R code आपको निकालना नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं आपको ऊपर उस पर अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये आपको जो M I C R code है अपनी बैंक डायरी पर नहीं होता है, आप बैंक, बैंक पर जाकर भी ले सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो भी जनरल डिटेल, डिटेल्स आपको यहाँ पर जो छूटी हुई होती हैं अपनी डिटेल्स, तो यहाँ से आपको फिलअप कर लेना है, ठीक है। नॉर्मल डिटेल्स आपको पैन कार्ड डालना है और M I C I, M I C I code यहाँ पर डालना है, बाकी की डिटेल्स पहले से यहाँ पर भरी हुई आती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है जिसमें आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा अपनी टेंथ की मार्कशीट, जिसमें सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपने दसवीं कौन से ईयर्स में पास की है वो ईयर्स आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपका थोड़ा सा पेज रिफ्रेश होगा, थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर दसवीं की बोर्ड है, बोर्ड आपने आर बी एस ई है, सी बी एस ई आपके हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन फिर से यहाँ पर नया ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपका रोल नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपका रोल नंबर है। इसके बाद आपको यहाँ पर वैलिडेट रोल नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर जो मार्कशीट है ऑनलाइन यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगी। यदि वेरीफाई नहीं होती है तो आप यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मैनुअली अपनी जो मार्कशीट है उसको भी अपलोड करेंगे। यहाँ पर देखते हैं marksheet not verify please update manually, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है, आपकी जो वेरीफाई नहीं होती नहीं होती है तो आपको फिर से आपको यहाँ पर फाइल चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी दसवीं की मार्कशीट अपलोड कर लेना है। वेरीफाई होने के बाद भी आपको अपलोड भी करना है, ठीक है। दोनों ही तरी-, दोनों ही तरीके में आपको यहाँ पर अपनी मार्कशीट अपलोड करेंगे। और यहाँ पर मार्कशीट का जो साइज है आपको यहाँ पर बताया गया है कि 512 के बी से ज़्यादा इसका साइज नहीं होना चाहिए, किसी भी फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जहाँ का भी, भी आपका दसवीं का मार्कशीट रखा हुआ है अपनी मार्कशीट को वहाँ से आपको अपलोड कर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको फॉर्म को एग्री करेंगे। इसके बाद नीचे लास्ट में आएंगे। इसके बाद आपको अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यस वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद नेक्स्ट है, आपको यहाँ पर मैसेज भी मिल जाएगा कि आपकी प्रोफाइल अपडेट हो चुकी है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं और न्यू एप्लीकेशन पर जाकर अपनी नई स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने जो एस एस ओ की प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। मैंने आपको step by step complete process बता दिया है। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आने वाली सारी अपडेट्स की वीडियोज आपको लगातार मिलती रहेगी। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।